अब इससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रस, भाव और भाव कितने प्रकार के हैं और कैसे हैं, इसकी कुछ चर्चा करता हूँ। यानी जो प्रमुख बात है उस पर आते अब ये बात वास्तव में मनोवैज्ञानिक है और इस पर कुछ विचार करने की आवश्यकता है। और इस पर बहुत विचार हुआ है पहले भी और आगे भी होता रहे। तो यहाँ नाट्यशास्त्र में ये माना गया है कि मनुष्यों के भाव दो प्रकार के होते हैं, स्थायी और संचारी। संचारी और को ही व्यभिचारी भी कभी-कभी कह दिया जाता है। तो स्थायी भाव यानी टिकाऊ, जो लंबे समय तक या सदा आपके मन में रहे, वो स्थायी है। और जो आए और जाए, संचरण करता रहे, चलता फिरता रहे, वो संचारी है, या एक जगह टिके नहीं, इधर उधर आंखें चलाता रहे, वो व्यभिचारी है। ठीक है? तो ये इस तरह से उन्होंने भावों की दो कैटेगरीज या भावों की दो विभक्तियां कर दी। अब आप कहेंगे ऐसा तो होता है क्या? अब ये प्रश्न कि क्या ऐसा है या क्या ऐसा नहीं है, ये विशुद्ध मनोवैज्ञानिक है। भरत मुनि ने तो कहा कि देखिए ऐसा है, स्थायी भाव होते हैं और संचारी भाव होते हैं। मेरी थियोरी तो ये है, यानी परंपरागत भरत संप्रदाय की शिक्षा यही है, स्थायी भाव होते हैं और व्यभिचारी भाव होते हैं। तो उन्होंने कहा कि आठ ऐसे भाव हैं और उन्होंने कहा कि चार उनमें से ऐसे हैं जिनके कारण चार और होते हैं। तो क्या है? श्रृंगार, श्रृंगारात भवेद हास्यो। अगर श्रृंगार होगा तो हास्य होगा, यानी श्रृंगार नहीं है तो क्या हंसना। अकेले अकेले आप सारा जीवन गुजर गया, ब्रह्मचारी जीवन, तो उसमें क्या हास्य होगा? बड़ा नीरस जीवन रहेगा। कितने हंसेंगे आप, अपने आप पर ही हंसते रहेंगे या दूसरे आप पर हंसते रहेंगे, अकेला फिरता रहता है।
तो उसमें कहीं कुछ हँसी खुशी नहीं है। तो श्रृंगार होगा, स्त्री पुरुष संबंध होगा, आप दूसरों को देखेंगे, अपने से ऊँचे को नीचे को देखेंगे, तब हास्य होगा। और हास्य कहाँ होता है? जहाँ आपको किसी प्रकार की असंगति, विसंगति नज़र आती, वही हास्य होता है ना, अन्यथा हास्य नहीं होता। आप किसी एक चुटकुले को यानी जोक को देखिए, उसमें कोई ना कोई विसंगति होगी, कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ होगी जो आपने सोची नहीं होगी, और उसमें कहीं ना कहीं किसी बड़े को थोड़ा सा छोटा किया जाएगा, तभी तो हास्य होगा। अब इतने सारे जैसे चुटकुले बनाए जाते हैं और एक बिरादरी जो है वो दूसरों पे बना लेती है, बनिए जाटों पे बना लेते हैं, जाट बनियों पे बना लेते हैं, कुछ सिखों पे बनते हैं, इस तरह से यूरोप में पोल्स पे बनते हैं। तो इस तरह से ये जो एक पूरी श्रृंखला होती है, वो बात दूसरी है कि कभी-कभी लोग कोर्ट चले जाते हैं कि हमारे ऊपर जोक्स ना बने। तो अब ये एक बड़ी अजीब सी बात है। ये तो एक दूसरे पर हंसना जो है ये स्वाभाविक और सामान्य बात है। हाँ, उसकी एक लिमिट होती है, उसका एक शिष्टाचार होता है जिसको रखना चाहिए सदैव। लेकिन वहाँ थोड़ा सा किसी को आप छोटा करें, और श्रृंगार में क्या होता है, आप फूलते हैं, प्रसन्न होते हैं। देखिए, श्रृंगारात भवेद हास्यो क्यों कह दिया, यानी किसी और भाव से हास्य क्यों नहीं हुआ? जहाँ थोड़ा सा अपने ऊपर गर्व होगा वहीं तो आप दूसरे को थोड़ा सा हंसने लायक समझेंगे। अरे यानी छोटा तो जब समझेंगे या मजाक तो जब उड़ाएँगे जब थोड़ा सा आपको अपने अंदर एक ऊँचा बनने की दृष्टि होगी। वो कब होती है? श्रृंगार। श्रृंगार का अर्थ ही ये है कि अंदर से एक आह्लाद का प्रस्फुटन होता है, एक आनंद का प्रस्फुटन होता है और दूसरे से मिलने की इच्छा होती है और दूसरे के साथ संबंध बनाने की इच्छा होती है। जब ये श्रृंगार होगा तभी हास्य होगा। इसलिए उन्होंने कहा श्रृंगारात भवेद हास्यो। श्रृंगार का कर्म है हंसना।
आप बिना हँसी के रोमांटिक हो सकते हैं, बड़े बोरिंग प्रेमी हो जाएँगे, या बड़ी क्या कहते हैं बोरिंग प्रेमिका हो जाएगी अगर हँसी नहीं है तो। तो श्रृंगार में हास्य आवश्यक है, एक दूसरे पर हंसना भी आवश्यक है। भक्ति तक में, क्योंकि भक्ति को एक प्रकार का प्रेम और प्रेम को श्रृंगार माना गया है, इसलिए हंसना आवश्यक है। बिना हंसे भक्ति नहीं हो सकती। अब ठीक है, कहीं-कहीं ऐसी परंपराएँ हैं कि जहाँ भक्ति में हंसना मना है, अधिक नहीं बोलूँगा, आप समझ गए इशारा। कुछ संप्रदाय ऐसे होते हैं कि जिनमें एकदम एब्सोल्यूट सीरियसनेस होनी चाहिए, तो उनके यहाँ अगर शादी का कोई मंगल कार्य भी होता है तो कोई हंसता नहीं है। जब वो हो चुकता है तब लोग कंग्रेचुलेट करते हैं, लेकिन शादी के दौरान नहीं कोई हंसता। बड़ी सीरियस ढंग से शादी होती है। और हमारे यहाँ तो पंडित जी मंत्र कम पढ़ते हैं और औरतें जो हैं वो खिलखिलाती ज़्यादा है। तो वहाँ श्रृंगार में हास्य रखा गया है, उसके बिना श्रृंगार व्यर्थ है। तो हर मंगल उसमें श्रृंगारात भवेद हास्य। आगे बढ़ते हुए वो कहते हैं रौद्राच करुणो रसः। अब रौद्र से करुण रस होता है। राजा को गुस्सा आया और उसने जरूरत से ज्यादा लोगों को दंडित कर दिया, और इतना दंडित कर दिया कि लोगों ने कहा कि अरे ये क्या अत्याचार कर रहा है, ऐसा अत्याचार कर रहा है, इतना नाराज हो गया, इतना क्रोधी है, इसका रौद्र रूप देखिए जरा, करुण रस है। जैसे बहुत सी कहानियां आती हैं कि राजा ने अत्याचार किया, कुछ ऐतिहासिक घटनाएं भी होती हैं जिसमें बहुत सा संहार हो गया, बहुत से लोग मारे गए, ऐसी कई कथाएं आती हैं। तो वो जो कर्म है, रौद्र भाव है, उससे जो कर्म किया जाता है उसका परिणाम क्या होता है? करुण। किसी के ऊपर बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती है, किसी का प्राणांत हो जाता है। अब हम उसको देखते हैं जब दुख को, तो हमारे अंदर करुणा उत्पन्न होती है। तो महाभारत की लड़ाई का विवरण है, तो वो विवरण रौद्र है, उसमें रुद्रता है, यानी उसमें वध है, उसमें मारना है। जैसे भीम और दुर्योधन का युद्ध है और उसमें दुर्योधन की जांघों को तोड़ दिया जाता है और फिर दुर्योधन मिट्टी में पड़ा हुआ बहुत देर तक खिसकता रहता है। तो वो जब हम दुर्योधन देखते हैं, उस टूटी हुई टांगों वाला दुर्योधन और वो दुर्योधन जिसको पराजित किया गया है युद्ध के नियमों के विरोध में, तब हमारे मन में उसके लिए करुणा भी आती है कि देखो इसके साथ अनर्थ। हाँ, फिर जब हम और सोचते हैं कि ये क्या है तो नहीं आती, तो शायद हमें क्रोध भी आए। लेकिन रौद्र कर्म देखकर फिर एक करुणा उत्पन्न होती है। या और चीज़ें भी आप देखते हैं, युद्ध भूमि को देखते हैं, स्त्रियाँ बिलख रही हैं, अपने पति का शव ढूंढ रही हैं, बच्चे आकर रो रहे हैं, अपने पिता को ढूंढ रहे हैं। तो वो जो युद्ध का रौद्र कर्म है, उसका जो फल है वो करुण होता है। रौद्राच्च करुणो रसा, वीरात अद्भुतोत्पत्ति। और जो वीर कर्म है वास्तव में, जब हम उसको देखते हैं तो हम कहते हैं क्या अद्भुत कार्य किया है। यहाँ वीर कर्म का मतलब ये नहीं है कि इतने हजार सिर कटवा दिए, नादिर शाह ने खून की गलियाँ, खून की नदियाँ बहा दी, तो वो वीर कर्म नहीं कहा गया है, वो रौद्र कर्म है। वो जो कर्म है इस तरह का संहार करना, वो रौद्र है। और जब हम देखते हैं उन लोगों को जिनको ये सहना पड़ा तो करुणा होगी। लेकिन वीर कर्म वो है कि जब हम उसको देख कर कहते हैं आह, इसने कितना बड़ा काम कर दिया। तो उसका उदाहरण दिया जाता है कि राम का सेतु बंधन, सेतु को बाँध दिया भाई, समुद्र के ऊपर इतना बड़ा इन्होंने सेतु बना दिया, तो ये अद्भुत है। ऐसा काम जो सामान्यतः नहीं किया जा सकता, इसके लिए बहुत बड़ी योजना या बहुत बड़ी शक्ति चाहिए, तो सेतु बंधन जैसा कार्य उसको देखकर अद्भुत मन में अद्भुत का भाव उत्पन्न होता है, ओ कि ये क्या हो गया। वीरात अद्भुतोत्पत्ति बीभत्साच भयानक। और जब हम बहुत बीभत्स दृश्य देखते हैं जिसको देखना भी मुश्किल हो जाता है, तो हम डर जाते हैं।
तो ऐसे हॉरिबल सीन्स जिनके ऊपर आँख रखना भी हमारे लिए संभव नहीं है, डर से हम पीछे हट जाते हैं, वो भयानक। तो बीभत्सात अद्भुत, वीरात अद्भुतोत्पत्ति, बीभत्साच भयानक। तो चार हैं जिनसे और चार उत्पन्न हो रहे हैं। तो ये इन्होंने इस प्रकार की, अब प्रश्न उठता है कि भरत मुनि ने, भरत मुनि ने शांत को क्यों नहीं गिनाया? ये शांत की गणना बहुत बाद में हुई, लगभग डेढ़ हजार साल बाद हुई, जब उसमें शांत रस जोड़ दिया गया। क्यों? क्योंकि रंगमंच पर क्रियात्मक अभिनय को ही दिखाया जा सकता है। शांत में आप क्या दिखाएंगे? ये ठीक है कि आपने अद्भुत की अनुभूति की और उसके ऊपर विचार करके आपका मन शांत हो गया। बुद्ध ने संसार की गति को देखा, उन्होंने कहा कि ये संसार क्या है भाई, ये दुख ही दुख है। यहाँ जिसको हम सब सुख समझ रहे हैं ये तो दुख है। ये जो इतनी बड़ा बड़ा हम राज्य बनाते हैं, कैसे बनाते हैं? हम संहार करके, लड़ाई लड़के, सैकड़ों विधवाएं बनाकर फिर हम कहीं जाकर एक सा, साम्राज्य की स्थापना करते हैं। तो ये क्या रखा है इसमें? इसमें तो हिंसा है। और जो भी हमारा सुख है वो थोड़े दिन बाद दुख में बदल जाता है और हम सुख और दुख के बीच में ही लटकते रहते हैं। तो इस सब पर बहुत विचार किया, साधना की, दर्शन किया, निर्वाण हुआ, मन में शांति हुई। अब ये तो आप दिखा देंगे कि सुख ऐसे हुआ, दुख ऐसे हुआ, साम्राज्य ऐसे बना, नहीं बना, उसके बाद राजा के मन में ये आया वो आया, लेकिन आप ये कैसे दिखा देंगे कि विचार करने के बाद, साधना करने के बाद जो अनुभूति हुई, जो ज्ञान हुई हुआ, जो शांति का दर्शन हुआ, उसका अभिनय हो सकता है? नहीं हो सकता। तो आज जो स्टेज पे शांत रस दिखाया जाता है तो क्या दिखा देते हैं? बैठ गए, बस। अभिनय में और क्या दिखाते हैं? किसी ने देखा है? और इतनी बड़ी बड़ी नर्तकियां हैं, आज वो दिखाती हैं, बुद्ध चरित दिखाती हैं या दिखाती हैं कि महायोगी बैठे हैं और बड़े शांत हैं, तो बस आप पद्मासन में बैठ गए, आंखें आपने बंद कर ली, शान्तरस हो गया। क्यों? क्योंकि शांत जब होगा व्यक्ति संपूर्ण रूप से तो वो अंतर्मुखी हो जाएगा, वो बहिर्मुखी नहीं होगा। अब मैं जो व्याख्या कर रहा हूं वो पिछले एक हजार साल की व्याख्या के विरुद्ध है। वो हमारे परम श्रद्धेय आचार्य अभिनव गुप्त के विरुद्ध है। लेकिन आप तर्क को सुनिए, फिर अपना निर्णय कीजिए। और ऐसा नहीं है कि यहाँ निर्णय हो जाएगा, क्योंकि ये तो ये तो चर्चा और वाद और विवाद इस विषय पर जब इतने सैकड़ों साल से हो रहा है तो अब इस सैकड़ों साल और होगा। लेकिन मेरा तर्क ये है कि भरत मुनि ने इसको नहीं रखा है। क्यों? क्योंकि ये अभिनेय नहीं। और जितने भाव हैं उनका आप अभिनय कर सकते हैं। शांत का अभिनय तो दो प्रकार से हो सकता है, या तो योगी बन गया या मर गया, या तो शव दिखा दो वो परम शांत है, और या पद्मासन के द्वारा लक्षित कर दो कि ये योग की, ये ब्रह्मानंद की, ये कैवल्य की, ये निर्वाण की परम स्थिति को प्राप्त हो चुके हैं। तो अगर आपने बुद्ध दिखाए, उनके वैसे बाल दिखाए और उस तरह से कपड़े दिखाए, तो आप कहेंगे ये बुद्ध हैं और ये निर्वाण की अवस्था में बैठे। ऐसा आप अनुमान करेंगे और अनुमान के द्वारा उनके भीतर जो शांति है उसका एक प्रकल्प कर लेंगे, सोच लेंगे, वो आप में तो नहीं होगी। जब आप देखते हैं कि रावण लड़ रहा है और क्रोध में वो राम को मारने के लिए तैयार है, राम बार बार उस पर बाण छोड़ते हैं और कुछ नहीं होता उसका, क्योंकि उसके तो नाभि में अमृत है, मर नहीं सकता वो जब तक नाभि नहीं सूखेगी। तो तो क्रोध में वो बोल भी रहा है कि मैं ऐसे बाण छोड़ूंगा तेरे ऊपर जैसे वैणिक जो है अपनी वीणा बजाते हुए स्वर छोड़ता है।
ये वाल्मीकि रामायण में है। रविषेण ने एक रामायण लिखी थी, उसमें है। वहाँ ये भी सिद्ध हो गया कि वीणाएँ उस समय धनुर के आकार की होती थी, धनुष जैसी होती थी। तो रावण क्रोध में है। अब उसका क्रोध देखकर क्रोध के भाव को हम भी पहचानते हैं, हम भी जानते हैं, क्योंकि क्रोध की अनुभूति हमको होती है। ऐसे ही श्रृंगार है, ऐसे ही अस्थाई व्यभिचारी रस हैं, मत्सर और आलस्य, ईर्ष्या इत्यादि इत्यादि हैं। लेकिन निर्वाण की अनुभूति तो हमको नहीं होती, कैवल्य की अनुभूति तो हमको हुई नहीं। वो तो केवल हमने ये मान लिया कि हाँ भाई कुछ ठंडक पहुँच गई है हमें, हमारे लिए तो इतना ही होगा कि हाँ थोड़ा मन उद्विग्न कम हो गया। हमारे लिए वास्तव में शांत रस की अनुभूति नहीं हो सकती और ना उसका अभिनय हो सकता है। उसका अभिनय इसलिए नहीं हो सकता कि उसकी अनुभूति अभिनेता को भी नहीं हो सकती। जो एक्टर या एक्ट्रेस है वो भी शांत रस की अनुभूति कैसे करेगा? अगर उसको सचमुच शांत होना है तो वो तो अपने बस आसन लगा के बैठ जाएगा और कहेगा मान लो भाई मैं शांत हूँ और मैं कैवल्य में चला गया हूँ। जैन है तो कैवल्य मेरा गंतव्य है, बौद्ध हैं तो निर्वाण है, और शिव तत्व को पहुँच गए हैं अगर हम शिव हैं, इत्यादि इत्यादि। तो जो परम अंतर्मुखी अवस्था है वो अवस्था अंतर्मुख की है, वो प्रति आहार है, आहार नहीं। देखिए योग में आठ क्रम बताए गए, यम, नियम, आसन, प्राणायाम है और प्रत्याहार। अब ये यम, नियम, आसन और प्राणायाम ये तो सब नज़र आते हैं और बाबा रामदेव आपको कराते रहते हैं और हम उनके साथ करते रहते हैं। वो सब कपाल भाती तो सबने कर ली बैठ के पाँच हज़ार लोगों ने बाबा जी के साथ। अब प्रत्याहार कैसे होगा भाई? प्रति आहार, प्रत्याहार का मतलब है सारी इंद्रियाँ बाहर की जगह अंदर जाने लगे, तो ये तो एक बड़ी ऊँची योगिक क्रिया है। ये तो हजारों लोग बैठ के एक पार्क में नहीं कर सकते। ये तो वर्षों की साधना के बाद किसी को प्रारंभ इसका होता है। प्रत्याहार यानी इंद्रियाँ अंदर की ओर जाने लगी, आहार की जगह उल्टा आप करने लगे, बाहर की दुनिया को आप नहीं पकड़ रहे हैं, अंदर की दुनिया में आप गए। और फिर धारणा, ध्यान और समाधि। तो प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि ये अंतर्मुखी हैं, ये व्यक्ति को होते हैं, व्यक्ति ही जानता है और इसकी पराकाष्ठा ही शांत है, यही शान्तरस है। तो ठीक है, अभिनव गुप्त जी ने इसको अनुभव कर लिया, क्योंकि वो परम शिव भक्त और साधक और योगी थे। ब्रह्म रमन महर्षि ने कर लिया, श्री अरविंद ने कर लिया, जो इतने बड़े बड़े योगी, संन्यासी, सिद्ध पुरुष हुए, उन्होंने कर लिया और उनके बारे में हमने सुन लिया। लेकिन हमें अनुभूति किस चीज़ की होती है? हमें अनुभूति तो अपने इन्हीं आठ स्थायी भावों की और आगे जो तीस बत्तीस अस्थाई भाव बताए हैं उनकी।